नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। ज्योग्राफी के अलग-अलग टॉपिक वाइज हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो इससे पहले हमने पांचवा जो है वो टॉपिक देखा था, साइड में आई बटन में वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हमारा छठा टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा व समय। इस पर आधारित टोटल प्रश्नों की संख्या जो है वो उनतीस है। सभी प्रश्न हम आज के इस एक ही पार्ट में देखेंगे और एक प्रश्न लास्ट में हम आपसे भी पूछेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न नंबर एक से। पहला प्रश्न आपका है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है वो कहलाती क्या है। बहुत ही ज्यादा बार पूछा जाने वाला यह प्रश्न है। बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री देशांतर, साढ़े छाछठ डिग्री अक्षांश या 180 डिग्री देशांतर। बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका सही होगा। तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से चलिए बात कर लेते हैं फिर आंसर की कौन सा सही हो जाएगा। तो आपका 180 डिग्री देशांतर जो है आपका हो जाएगा। इससे पहले भी इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन आया था, वहां पर मैंने बताया था, वहां पर सत्य और असत्य कथन जो है वो छांटने थे। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है वो आपकी 180 डिग्री देशांतर जो है वो कहलाती है। इसको एकदम अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा क्योंकि पूछा बहुत जाता है। दूसरा प्रश्न ही मैंने पूछा था पिछले वाले वीडियो में और कहा था नेक्स्ट वाले वीडियो में हम इसका आंसर देंगे कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण जो है वो किस वर्ष किया गया था। 1662 ईस्वी में, 1745 ईस्वी में, 1884 ईस्वी में या फिर 1947 जो है वो ईस्वी में। इस टाइप से चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा सही होगा ये आपसे जो है यहाँ पर पूछा गया है। बताइए ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का जो निर्धारण है वो किस वर्ष किया गया था। तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की। तो ये भी अच्छा प्रश्न है, 1884 ईस्वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण अठारह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था। और, और कहीं ना कहीं ये भी होता है ना, किसी चीज से आप जोड़ लीजिए, तो इसके जस्ट एक साल बाद आपका कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था जो कि 1885 में हुआ था। तो बस उससे एक साल पहले से ही स्टार्ट हुआ था अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण। अगला देखते हैं तीसरा प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की जो स्थिति है वो आपको बताना है निम्न में से किसके जो है वो निकटतम है। तो जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री देशांतर निकटतम जो है यहाँ पर पूछा गया है। और तीसरा ऑप्शन है नब्बे डिग्री पूर्वी और पश्चिमी देशांतर, और चौथा है 180 डिग्री पूर्वी और पश्चिमी देशांतर। यहाँ पर इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देते हैं ताकि आपको दिखाई दे। तो बताइए ऑप्शन ए बी सी डी में से कौन सा जो है वो सही होगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है उसकी स्थिति इनमें से किसके जो है वो निकटतम है, ये आपसे यहाँ पर जो है वो पूछा गया है। तो ऑप्शन ए बी सी डी में से आंसर की बात करते हैं तो आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, 180 डिग्री पूर्वी और पश्चिमी देशांतर इसके सबसे निकटतम है। और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है कितनी, 180 डिग्री देशांतर है, तो इसी से ही जो है वो निकटतम है। अगला देखते हैं चौथा प्रश्न जो कि है कि ग्रीनविच से 180 डिग्री मध्याह्न काल्पनिक रेखा जो है वो कहलाती है।
अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाती है, अक्षांश रेखा कहलाती है, मकर रेखा कहलाती है या फिर कर्क रेखा कहलाती है। इस टाइप से चार ऑप्शन है, बताना है आपको इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ग्रीनविच से 180 डिग्री मध्याह्न काल्पनिक रेखा जो है वो क्या कहलाती है? तो ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा? चलिए फिर बात करते हैं आंसर की। तो ग्रीनविच से 180 डिग्री मध्याह्न काल्पनिक जो रेखा है इसे हम अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के ही नाम से जो है वो जानते हैं। देखिए ऊपर मैंने बताया भी था 180 डिग्री, बस यहाँ पर मध्याह्न काल्पनिक रेखा करके जो है वो पूछ लिया गया। तो एक ही प्रश्न देखिए कितनी अलग अलग प्रकार से पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न है आपका पांचवा कि दूसरी याम्योत्तर रेखाओं के विपरीत अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा टेढ़ी मेढ़ी जो है वो बनाई जाती है, ताकि पहला है कि कुछ भूमि क्षेत्र और द्वीप समूह को उसी कैलेंडर दिवस में रखा जा सके इसलिए, या फिर नाविकों के लिए अपनी घड़ी का समय समंजित करने को और ज़्यादा सुकर बनाया जा सके। तीसरा है कि पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की ओर जल यात्रा, ये सुकर नहीं सुलभ ही होना चाहिए और जल यात्रा करने वाले जो नाविक हैं कैलेंडर में दिवस का समंजन कर सके। और चौथा है 180 डिग्री ईस्ट और 180 डिग्री वेस्ट को सहावसानी जो है वो बनाया जा सके। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं। पहला बिल्कुल सही होगा कि कुछ भूमि क्षेत्र और जो द्वीप समूह है उनको उसी कैलेंडर दिवस में रखा जा सके, इसीलिए दूसरी यामोत्तर रेखाओं के विपरीत अंतर्राष्ट्रीय जो दिनांक है या तिथि रेखा है वो टेढ़ी मेढ़ी जो है वो बनाई जाती है। आप देखेंगे ना जब मैप से होकर गुजरी है तो काफी टेढ़ी मेढ़ी है। अगला छठा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बिल्कुल सीधी जो है वो नहीं है, इसका क्या कारण है? ऊपर ही वाला प्रश्न है, पर यहाँ पर देखिए ऑप्शन बदल दिए गए हैं। यही मैंने कहा कि एक ही प्रश्न अलग अलग तरीकों से बहुत पूछ लिया जाता है। तो बताइए, कोरियोलिस बल, अंतर्राष्ट्रीय समझौता या कुछ देशों के विभिन्न भागों के दिन और समय को एक समान रखना, ये रीजन है, या फिर इनमें से सभी जो है आपके रीजन है। कौन सा सही होगा ऑप्शन चारों में से? आंसर की बात करते हैं तो सी वाला ही आपका बिल्कुल सही होगा। कुछ देशों के विभिन्न भागों के दिन और समय जो है इनको एक समान रखना अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा इसलिए बिल्कुल सीधी नहीं है, यही इसका जो है वो रीजन है। सातवां नंबर प्रश्न आपका है कि उत्तरी प्रशांत जो महासागर है उनमें अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का क्या रीजन होता है? हवाई द्वीप समूह होता है, या फिर एल्यूशन द्वीप समूह होता है, या फिर क्यूराइल द्वीप समूह होता है, या फिर इन चारों में सभी जो है वो हो जाएंगे। बताइए उत्तरी प्रशांत महासागर में जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है उसके विचलन का क्या रीजन होता है? तो आंसर की बात करते हैं, आपका ऑप्शन बी वाला एल्यूशन द्वीप समूह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ये जो है इसके विचलन का कारण जो है वो हो जाएगा।
आठवां प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दिन के 12 बजे हो तो उसी समय भारत का मानक समय क्या होगा? सुबह के साढ़े छह बजे या फिर शाम के साढ़े पांच बजे या फिर सुबह के साढ़े पांच बजे या फिर शाम के साढ़े छह बजे। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य करते रहिएगा ताकि इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस आपको कराते रहें। तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दिन के 12 बजे हैं तो आप जानते हैं भारत का जो समय होता है वो साढ़े पांच जीएमटी करके होता है, तो बस यहाँ पर भी उससे और आगे यानी कि दिन के 12 बजे की बात की गई ना, तो दिन के 12 बजे से जब साढ़े पांच घंटा आप आगे जाएंगे तो शाम के साढ़े पांच बज जाएगा। बी वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जब भी आप मोबाइल वगैरह में टाइम सेट करते होंगे तो वहां देखिए लिखा भी रहता है साढ़े पांच जीएमटी करके। नौवां प्रश्न देखते हैं कि पृथ्वी जो है उसको कितने समय कटिबंधों में बांटा जा सकता है? बताइए, दो, चार, चौबीस या चौसठ, कौन सा जो है इनमें से सही होगा? पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों में बांटा जा सकता है? चलिए आप बात करते हैं आंसर की, तो आपका यहाँ पर 24 जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। पृथ्वी को 24 समय कटिबंधों में जो है वो बांटा जा सकता है। यही प्रश्न आपका ताप कटिबंध को लेकर भी पूछा जाता है, तो इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा कि ताप कटिबंध पूछा गया है या फिर समय कटिबंध। ताप कटिबंध में कैसे आते हैं, जैसे उष्ण कटिबंध हो गया, उपोष्ण कटिबंध हो गया, शीतोष्ण कटिबंध हो गया, ध्रुवीय कटिबंध हो गया, तो अलग-अलग होते हैं। दसवां प्रश्न आपका है, भारत का जो प्रमाणिक समय है वो किस देशांतर से जो है वो लिया गया है? चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका सही होगा। भारत का प्रमाणिक समय जो है वो किस देशांतर से जो है वो लिया गया है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन डी वाला यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही होगा, यानी कि साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट जो है आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका ग्यारह नंबर की भारत का जो प्रमाणिक समय है वो किस स्थान से जो है वो निश्चित किया जाता है? मुंबई से, दिल्ली से, इलाहाबाद से या फिर कोयम्बटूर से? अच्छा प्रश्न है, बताइए इनमें से कौन सा जो है आपका सही होगा। भारत का जो प्रमाणिक समय है वो किस स्थान से जो है वो निश्चित किया जाता है? तो आपका आंसर इलाहाबाद जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। इलाहाबाद जो है इसके नैनी जो है उसके समीप से गुजरने वाला साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर के स्थानीय समय को ही क्या कहते हैं? भारतीय मानक समय। तो यही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, इलाहाबाद के नैनी। नैनी यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। अगला प्रश्न है आपका बारह नंबर की ग्रीनविच माध्य समय जिसे हम जीएमटी कहते हैं तथा भारतीय प्रमाण समय जिसे हम आईएसटी कहते हैं, इसके बीच समयांतराल जो है वो कितना होता है? इसी की मैंने अभी बात भी की थी ऊपर, तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आईएसटी की फुल फॉर्म क्या होती है? आईएसटी की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम।
और जो जीएमटी है इसकी फुल फॉर्म होती है ग्रीनविच मीन टाइम। तो वही पूछा है कि जीएमटी जो है और भारतीय प्रमाण समय इसके बीच कितना अंतर होता है। आंसर की बात करें तो पाँच घंटे तीस मिनट आपका सही हो जाएगा। और यही डिफरेंस को भी दिखाता है, जैसे वहाँ पूछा गया था ना कि बारह बजा है तो वहाँ कितना बजा होगा, तो उसी में हम साढ़े पाँच घंटे जो है उस हिसाब से बढ़ा देते थे। अगला प्रश्न देखते हैं तेरह नंबर, क्या कि निम्नलिखित में से किस स्थान का प्रमाणिक समय और स्थानीय समय लगभग एक समान है? नई दिल्ली, नैनी, अहमदाबाद, रांची, चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन नैनी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसके बारे में भी मैंने ऊपर आपको बताया भी। फोर्टीन प्रश्न आपका है, भारत के सर्वाधिक पूर्व और पश्चिम में स्थित स्थानों के स्थानीय जो समय है उसमें जो है वो कितना अंतर होता है? बताइए, एक घंटे का, एक घंटा तीस मिनट का, दो घंटे का या फिर दो घंटा तीस मिनट का, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? भारत के सर्वाधिक पूर्व और पश्चिम में स्थित स्थानों के स्थानीय जो समय होता है उसमें जो है वो कितना का अंतर जो है वो होता है। चलिए बात करते हैं आंसर की इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन दो घंटा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन सी वाला यहाँ पर जो है वो सही होगा। पंद्रह नंबर प्रश्न ये कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार विचलित होती है? बताइए, चार, आठ, साठ या दस, कौन सा इनमें से सही होगा? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार जो है वो विचलित होती है? चार, आठ, साठ या दस, दस में से आंसर की बात करते हैं कौन सा सही होगा, तो आपका चार जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका सोलह नंबर की अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री याम्योत्तर से अंतर जो है वो करती है, जिससे कि वह चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। डायरेक्ट हम आंसर की बात करेंगे कौन सा इन चारों में सही होगा, तो पहला ही ऑप्शन आपका सही होगा कि एक ही प्रशासन के अंतर्गत द्वीप समूह को जो है वो विभाजित ना करे, तो ए वाला यहाँ पर सही होगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री याम्योत्तर से अंतर करती है, जिससे कि वो ए वाला आपका सही होगा। सत्रह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि यदि किसी स्थान का स्थानीय मानक समय ग्रीनविच समय से 12 घंटे जो है वो आगे है, तो वो स्थान जो है वो कहाँ स्थित होगा, उसकी स्थिति के संदर्भ में प्रश्न जो है वो पूछा गया है। चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए बात करते हैं फिर आंसर की इन चार ऑप्शन में, तो सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर 180 डिग्री अर्थ ईस्ट जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यदि किसी स्थान का स्थानीय मानक समय ग्रीनविच समय से 12 घंटे जो है वो आगे है तो वो स्थान जो है 180 डिग्री ईस्ट में जो है वो होगा। 18 प्रश्न आपका है कि ग्रीनविच पर समय मध्यान्ह 12 बजे है, 50 पूर्वी देशांतर पर स्थित एक स्थान पर समय जो है वो क्या होगा? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है वो समय जो है वो सही होगा कि ग्रीनविच पर समय मध्यान्ह 12 बजे है तो 50 पूर्वी देशांतर पर स्थित एक स्थान पर समय जो है वो क्या होगा? आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में, तो आपका साय तीन बजकर बीस मिनट जो है बी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। सेम देखिए इसी टॉपिक पर ही यानी इसी तरीके से ही आपका अगला भी उन्नीस प्रश्न है कि यदि ग्रीनविच जीरो डिग्री देशांतर पर रात्रि के बारह बजे हैं तो तीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित काहिरा में क्या समय होगा? इस टाइप से यहाँ पर भी चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं आंसर की, तो यहाँ पर जो है वो दो बजे रात्रि जो है वो होगा। इन सभी प्रश्नों को करने का जो एक्चुअल तरीका होता है वो होता है जब आप ग्लोब पर देखेंगे। यहाँ पर तो हम डायरेक्ट प्रश्न की इसलिए प्रैक्टिस करा रहे हैं, इसलिए ग्लोब के माध्यम से नहीं बता रहे हैं, डायरेक्ट आंसर की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, स्थानीय समय में कितने का अंतर होगा? ये यहाँ पर जो है वो पूछा गया है। एक घंटा, दो घंटा, पाँच घंटा, पंद्रह घंटा, इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। दो स्थान जो है उनकी स्थिति के अनुदैर्ध्य का जो अंतर है वो पंद्रह डिग्री है, तो बताइए स्थानीय समय में कितने का अंतर जो है वो होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन एक घंटा यानी कि ए ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न आपका है कि यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटे बीस मिनट है तो देशांतर में कितने का अंतर होगा, कितने डिग्री का अंतर होगा, ये यहाँ पर पूछा गया है। एक पॉइंट मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया था कि एक डिग्री जो देशांतर है उसमें चार मिनट का जो है वो डिफरेंस होता है। अब यहाँ पर जो घंटे और मिनट में दे रखा है इसे आप पूरे वैल्यू मिनट में चेंज कर ली तो दो घंटे में, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, दो घंटे में एक सौ बीस होंगे और एक सौ बीस में बीस और जोड़ेंगे तो टोटल एक सौ चालीस मिनट यहाँ से आएगा। अब चार मिनट के हिसाब से निकालने के लिए देशांतर में आप क्या करेंगे, इसी को चार से जो है वो डिवाइड कर दीजिए। चार से इसको काटेंगे तो चार तिया बारह होता है, दो उधर जाएगा और फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है यानी पैंतीस आएगा, पैंतीस डिग्री आपका डी वाला आंसर जो है वो हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है, बताइए। जीरो डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, नब्बे डिग्री, दो सौ सत्तर डिग्री में से कौन सा सही होगा? तो काफी बार हमने इस टाइप का प्रश्न ऊपर भी देखा है, तो एक सौ अस्सी डिग्री आप आसानी से इसे टिक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है ग्रीनविच किस देश में है, यूएसए में है, यूके में है, हॉलैंड में है, भारत में है, बताइए फटाफट से कौन सा इनमें से सही होगा। जो ग्रीनविच है ऊपर मैंने बताया था ना कि किस टाइप से उसका मानक समय जो है वो निर्धारित होता है, कहाँ से होकर जाती है, तो वही पूछा गया है कि ग्रीनविच किस देश में है, USA, UK, Holland, Bharat. Answer की बात करते हैं तो आपका बी वाला ऑप्शन यूके जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 24 नंबर, एक देशांतर को पार करने में दो स्थान हैं, उनके स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? 8 मिनट का होता है, 4 मिनट का, 2 मिनट का या फिर 0 मिनट का, कौन सा इनमें से सही होगा? ऑप्शन ए बी सी डी में से कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका 4 मिनट जो है वो बिल्कुल सही होगा। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय जो समय है उसके बीच 4 मिनट का अंतर होता है, उसी पर बेस्ड तो अभी मैंने ऊपर एक क्वेश्चन भी जो है वो कराया। अगला प्रश्न 25 कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के संबंध में इनमें से कौन सा कथन जो है वो असत्य है, गलत कथन आपको यहाँ पर छांटना है। पहला कह रहा है ये काल्पनिक रेखा है, दूसरा कह रहा है कि बेरिंग सागर में ये रेखा पश्चिम की ओर मोड़ी गई है, तीसरा कह रहा है कि 75 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर यह रेखा पश्चिम की ओर मोड़ी गई है, और चौथा कह रहा है न्यूजीलैंड और फिजी द्वीप समूह को एक साथ रखने के लिए दक्षिणी प्रशांत महासागर में यह रेखा पूर्व की ओर मोड़ी गई है। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा, 75 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर यह रेखा पश्चिम की ओर मोड़ी गई है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। 26 नंबर प्रश्न है, किसी एक क्षण निम्नलिखित नगरों में से किस एक में घड़ी का जो समय है वो अन्य तीन नगरों की घड़ी के जो समय है उसके समान जो है वो नहीं होता? बताइए। लिस्बन यानी कि लंदन जो है यूके, लिस्बन पुर्तगाल, अदिस अबाबा इथियोपिया और डी ऑप्शन है अकरा घाना। कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? चलिए बात करते हैं आंसर की। ऑप्शन ए बी सी डी में से कौन सा सही होगा? तो आपका ऑप्शन बिल्कुल सी वाला अदिस अबाबा इथियोपिया जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। 27 नंबर प्रश्न है कि जब ग्रीनविच जो है उसमें मध्याह्न है, एक जगह का स्थानीय समय 5 बजे सायकाल का दे रखा है, तो निम्नांकित में से वो कौन सा याम्योत्तर है जिस पर उपर्युक्त जगह जो है वो स्थित है? बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से। चलिए बात कर लेते हैं फिर आंसर की। तो आपका पहला ऑप्शन ही जो है वो बिल्कुल सही होगा, यानी कि 75 डिग्री पूर्व, ये जो है वो सही हो जाएगा। 28 प्रश्न आपका यहाँ पर दे रखा है कि जब ग्रीनविच जो है उसमें मध्याह्न है, एक जगह का स्थानीय समय 5 बजे साय का है, इसका आंसर हमने देख लिया था 75 डिग्री पूर्व। 28 प्रश्न आपका है, काहिरा का समय ग्रीनविच से 2 घंटा आगे है, तो अतः यह स्थित है, कहाँ स्थित है ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है।
ऑप्शन ए, बी, सी या डी। अधिकतर प्रश्न आप देख रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा में इसी पर जो है वो बेस्ड है। आंसर की बात करते हैं तो 30 डिग्री पूर्वी देशांतर जो है इस पर जो है वो बिल्कुल सही होगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। और इस प्रश्न को देखने से पहले वीडियो भी तक आपने लाइक ना किया हो सभी लोग वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाइएगा। और इसी प्रकार इससे पहले के प्रश्न नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से ना जुड़े हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि दो शहरों, शहर ए है और बी है, इनकी स्थिति दे रखी है, इनके बीच कालांतर जो है वो कितने मिनट का होगा ये यहाँ पर पूछा गया है। बताइए, अस्सी मिनट, जीरो मिनट, बीस मिनट या फिर चौंतीस मिनट, कौन सा इनमें से सही होगा? तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की इन चारों ऑप्शन में से। तो आपका पहला ऑप्शन ही यहाँ पर सही होगा, यानी कि अस्सी मिनट जो है इसका कालांतर जो है वो होगा। सभी प्रश्न इस चैप्टर के हमारे समाप्त हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा में स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि उनतीस प्रश्न ही थे। अब हमारा नया जो चैप्टर है उस पर आधारित प्रश्न है जो कि चट्टान है कि भूपृष्ठ जो है उसका कितना परसेंट भाग अवसादी शैलों से जो है वो ढका हुआ है। Seventy five percent, sixty five percent, seventy percent, ninety percent, चारों में से कौन सा सही होगा अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके सभी लोग बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे। एक समय में संविधान पर आधारित प्रश्न देख रहे हैं और एक में ज्योग्राफी पर आधारित, तो लाइव आकर भी प्रश्न आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आज वीडियो में इतना ही रखते हैं। सभी लोग अपना आंसर अवश्य बताइएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।